नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों RAILWAY NTPC में पूछा गया प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन, उन्हीं को हम लेके आए दोस्तों एक सेट के माध्यम से, यानी कि 32 नंबर सेट आ चुका है दोस्तों। RAILWAY में पूछा गया प्रीवियस ईयर पर आधारित क्वेश्चन। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा है? पीछे की ओर उड़ने वाला दोस्तों एकमात्र पक्षी कौन सा है? ऑप्शन आपके दिए हुए हैं, जिन लोगों को याद है बता सकते हैं। क्वेश्चन पूरा मैं ले लेता हूं दोस्तों। यहाँ पर पहला नंबर क्वेश्चन यही वाला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए दोस्तों। मैं यहाँ पर बता दूं, ये क्वेश्चन सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो आपके NTPC में प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो वही क्वेश्चन है, पीछे उड़ने वाला जो एकमात्र पक्षी है दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? जिन लोगों को याद है बता सकते हैं। देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हमिंग बर्ड, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, पीछे उड़ने वाला एकमात्र जो पक्षी है वो है हमिंग बर्ड। दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सबसे छोटा पक्षी कौन सा है, सबसे छोटा पक्षी कौन सा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे दोस्तों? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? ऑप्शन आपके दिए में बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। ये भी आपका NTPC में RAILWAY में प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा देविका रानी जो है एक्ट्रेस हैं, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देविका रानी दोस्तों प्रथम व्यक्ति थी जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित थी। ठीक है, एक्ट्रेस थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों, प्रसिद्ध यात्री प्रसिद्ध यात्री जहाज जो टाइटैनिक है दोस्तों, ये किस देश का था? प्रसिद्ध यात्री जहाज जो टाइटैनिक था दोस्तों, ये किस देश का था? बताइए कमेंट बॉक्स में। किसी देश का वो होगा, यूएस, चीन, ग्रेट ब्रिटेन या फिर फ्रांस। तो देखिए ये भी क्वेश्चन, सभी के सभी क्वेश्चन NTPC में पूछे गए हैं। इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ग्रेट ब्रिटेन, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। जो टाइटैनिक था दोस्तों जहाज, वो ग्रेट ब्रिटेन का था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, अपने नाम ग्रेट ही लगा लिए पहले ही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, रियाल किस देश की मुद्रा है? रियाल दोस्तों किस देश की मुद्रा है बताइए। RAILWAY में प्रीवियस ईयर में पूछा गया NTPC में। तो देखिए रियाल जो मुद्रा है दोस्तों वो है किस किसका? ब्राजील का। ब्राजील का दोस्तों रियाल मुद्रा है, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। जिन लोगों को क्वेश्चन समझ में आ रहा है कमेंट बॉक्स में उत्तर देते रहें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका NTPC में पूछा गया था, RAILWAY NTPC में, पौधे पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज को सक्षम करता है? मतलब दोस्तों इसका जो है अगर बात करें क्वेश्चन पूछने का तरीका दोस्तों उसका परिवहन, परिवहन से पूछ रहा है। तो दोस्तों ध्यान दीजिए, देखिए पहुंचाता है, देखिए ध्यान दीजिए क्वेश्चन क्या कहने का मतलब, इसको कई तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जो है पौधों में जो है पानी और खनिज तत्व पहुंचाने का काम कौन करता है, परिवहन कौन करता है, या उसके लिए उत्तरदायी कौन है, ऐसे क्वेश्चन आएगा। आपको आंसर लगाना है जाइलम, जाइलम दोस्तों, ठीक है, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। जाइलम दोस्तों जो है पौधे के मतलब हर एक हिस्से में या पत्तियों तक या जो भी समझ लीजिए खनिज पानी आदि पहुंचाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, चाणक्य का अन्य नाम क्या था? चाणक्य का दोस्तों रोज आप लोग पढ़ते होंगे चाणक्य के बारे में, तो चाणक्य का और भी नाम था, कमेंट बॉक्स में बताइए इनमें से कौन सा नाम चाणक्य का था। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से विष्णुगुप्त इसका राइट आंसर हो जाएगा। चाणक्य के और भी नाम है, जिन लोगों को याद है और भी नाम कमेंट बॉक्स में बताइएगा, देखते हैं कौन कौन लोग सही जवाब देते हैं। चाणक्य का मतलब इन दोनों के अलावा कोई और नाम आपको याद हो तो कमेंट बॉक्स में दीजिए, देखते हैं कौन कौन लोग सही जवाब देते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? सूर्य में दोस्तों ऊर्जा होती है, ये ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? RAILWAY NTPC में पूछा गया है, जिन लोगों को याद है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो देखिए दोस्तों सूर्य में ऊर्जा होती है किस तरीके से? नाभिकीय संलयन, या यहाँ पर ऑप्शन में दिया है परमाणु संलयन, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों। सूर्य में जो है ऊर्जा कैसे प्राप्त होती है? सूर्य में जो उत्पन्न होती है दोस्तों ऊर्जा, वो उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन या परमाणु संलयन, ठीक है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेने से पहले दोस्तों कमेंट बॉक्स में नाभिकीय संलयन या परमाणु संलयन का कोई और एग्जाम्पल या उदाहरण दे दीजिएगा, देखते हैं कौन कौन लोग उदाहरण सही देते हैं। नाभिकीय संलयन या परमाणु संलयन का कोई और सूर्य के अलावा कोई और उदाहरण दे दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? कौन सा शहर है दोस्तों जो वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? NTPC में प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा बंगलुरु, बंगलुरु इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंगलुरु दोस्तों जो है कौन सा शहर है यहाँ पर? तो बंगलुरु शहर है वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा खेल ओलंपिक खेलों से हटा दिया गया है? कौन सा इनमें से खेल है दोस्तों, NTPC में पूछा गया था, RAILWAY NTPC में, कौन सा खेल है जो कि ओलंपिक खेलों से हटा दिया गया है?
तो दोस्तों देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा बी, बेसबॉल। दोस्तों बेसबॉल को जो है ओलंपिक खेलों से हटा दिया गया है, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। कंप्यूटर के संदर्भ में लैन का तात्पर्य क्या है? लैन का फुल फॉर्म पूछ लिया दोस्तों, बताइए। देखिए दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हो सकता है आपको रिपीटेड लग रहे हो, कई लोगों ने पढ़े भी होंगे क्योंकि प्रीवियस वीडियो में भी इन क्वेश्चंस को मैंने लिया था। तो दोस्तों देखिए लैन का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, लोकल एरिया नेटवर्क। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों ये घाघरा है। दोस्तों निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से निकलती है? NTPC में पूछा गया, RAILWAY NTPC में, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से निकलती है? ऑप्शन में से बताइए। तो दोस्तों देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा कृष्णा नदी। कृष्णा नदी पश्चिमी घाट से निकलती है, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, कृष्णा नदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें। ओएनजीसी, ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? क्वेश्चन था NTPC में पूछा गया था। ओएनजीसी, ओएनजीसी का फुल फॉर्म बता दीजिए जिन लोगों को याद है। इसका मुख्यालय पूछा था दोस्तों, हेडक्वार्टर पूछा था। तो देखिए इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय जो है वो देहरादून में है दोस्तों, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। साथ ही साथ जिन लोगों को याद है ओएनजीसी का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में बताइएगा, देखते हैं कौन कौन लोग सही जवाब देते हैं ओएनजीसी का फुल फॉर्म यानी कि पूर्ण रूप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें जो आपके NTPC में पूछा गया था। जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? ऑप्शंस में से बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए जीवन की सबसे छोटा चीज में अगर जाए ना तो कोशिका होता है, एक कोशिकीय, बहुकोशिकीय, ये सब। दोस्तों सबसे छोटा क्या हो जाएगा, मूलभूत जो इकाई हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, कोशिका। ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका है। अब आगे खोज पे है कि आगे क्या खोजा जा सकता है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों मारियाना, मारियाना ट्रेंच जो है दोस्तों ये किस महासागर पर स्थित है? मारियाना ट्रेंच दोस्तों है ये किस महासागर पर स्थित है बताइए। RAILWAY NTPC में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वह है प्रशांत महासागर। मारियाना जो है ना ये प्रशांत महासागर में है दोस्तों, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, प्रशांत महासागर, मारियाना ट्रेंच। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, शब्द विषुवत, जो विषुवत शब्द दोस्तों संदर्भित करता है, किसको संदर्भित करता है, क्या संदर्भित करता है विषुवत शब्द बताइए।
तो देखिए विषुवत शब्द जो है दोस्तों दिन रात एक समान अवधि के लिए, विषुवत जो शब्द है वो एक समान दिन और रात के लिए, समान अवधि के लिए जो दिन और रात होते हैं उसको संदर्भित करता है। बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, दिन और रात जो है एक समान अवधि के लिए या के, ठीक है, उसको संदर्भित करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, रॉबर्ट गालब्रेथ को बेहतर तरीके से किस नाम से जानते हैं? रॉबर्ट गालब्रेथ को दोस्तों बेहतर तरीके से किस नाम से जानते हैं? तो देखिए दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, NTPC में ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, जेके रॉलिंग, जेके रॉलिंग के नाम से जाना जाता है दोस्तों बेहतर तरीके से रॉबर्ट गालब्रेथ को, याद रखिएगा जेके रॉलिंग इनका नाम है, इस नाम से इनको बेहतर तरीके से जाना जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन पूछ लिया था NTPC में, RAILWAY NTPC में। यहाँ पर सबसे बड़ा जो स्तनपायी है, स्तनधारी या स्तनपायी जो भी आप बोलते हो, स्तनपायी सबसे बड़ा कौन सा है? कमेंट बॉक्स में बताइए जिन लोगों को याद है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इसका उत्तर तो सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में दे देना चाहिए। देखिए सबसे बड़ा स्तनपायी की बात करेंगे तो ब्लू व्हेल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पर बोले कि जमीन पर, तब आप हाथी या कुछ और लगाएंगे, लेकिन अगर जमीन पर नहीं बोलता है, सीधे अगर बोले सबसे बड़ा स्तनपायी, तो दोस्तों ब्लू व्हेल आपको हर हाल में सही आंसर लगाना है। सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ है? भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ है दोस्तों? जिन लोगों को याद है कमेंट बॉक्स में बताइए। RAILWAY NTPC में पूछा गया क्वेश्चन है, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ है? तो देखिए भारतीय विज्ञान संस्थान है दोस्तों बेंगलुरु में, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बेंगलुरु में है दोस्तों भारतीय विज्ञान संस्थान, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, दुनिया में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा कौन सी है? दुनिया में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा कौन सा है दोस्तों, वो आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइए। दुनिया में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा कौन सी है दोस्तों? तो देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा अंग्रेजी दोस्तों, अंग्रेजी है। सी इसका सही उत्तर हो जाएगा अंग्रेजी। दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि पहले नंबर पर कौन सी भाषा है, साथ ही साथ थर्ड नंबर पर कौन सी भाषा है। ठीक है, दूसरी तो हमने देख लिया, दूसरी यही है अंग्रेजी जो है सबसे बड़ी भाषा बोली जाने वाली। पहले नंबर पर कौन सी भाषा है और थर्ड नंबर पर, तीसरे नंबर पर कौन सी भाषा है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। देखते हैं कौन कौन लोग उसका सही जवाब दे पाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, ऑस्ट्रेलिया का सबसे घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया का दोस्तों सबसे घनी आबादी वाला शहर कौन सा है बताइए। NTPC में पूछा गया क्वेश्चन है।
देखिए RAILWAY में पूछा गया क्वेश्चन, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा सिडनी। सिडनी दोस्तों जो है ऑस्ट्रेलिया का सबसे घनी आबादी वाला शहर है। सिडनी यानी कि बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। सिडनी याद रखिएगा, क्वेश्चन रिपीट भी हो सकते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों कल का प्रश्न जो मैंने आप सभी लोगों से पूछा था, भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला कौन सी है? भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला कौन सी है दोस्तों? कल जो मैंने आप सभी लोगों से पूछा था, तो देखिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा अरावली पर्वतमाला। सी इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर कुछ लोगों ने सही आंसर दिया, कुछ लोगों ने गलत, या बहुत सारे लोगों ने आंसर ही नहीं दिया है। सी इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, अरावली पर्वतमाला सबसे पुरानी भारत की पर्वतमाला है। चलिए आज का प्रश्न देख लेते हैं जो आपको प्रीवियस वीडियो में आपको मिल जाएगा क्वेश्चन। जीका वायरस किसके द्वारा मनुष्य में संचारित होता है? जीका वायरस मनुष्य में दोस्तों किसके द्वारा जो है संचारित होता है? चूहा द्वारा, मच्छर द्वारा, झींगुर द्वारा या खरगोश द्वारा? कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों। NTPC का और रेलवे ग्रुप डी के लिए इंपॉर्टेंट सेट था दोस्तों। आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज हमारे मोटिवेशन के लिए वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए दोस्तों, शेयर कीजिएगा। और अगर आपने Dekho Sikho Study इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, सब्सक्राइब के लिए साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। देखते रहिए Dekho Sikho Study. हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।